तो गाइज यह रहा देखिए दाल गोश्ट और वाइट राइस के हमारी प्लेट रेडी है अभी हेलो गाइज वेलकम बैक टो आवर चैनल तो गाइज यह सब सामान देखके तो आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि आज कुछ जरूर पकने वाला है तो गाइज आज जो हम पकाने जा रहे है ना बहुत यह स्वादिस्ट आज हम बनाएंगे दाल गोश्ट तो यह सारी इंग्रेडेंश जो लगी पड़ी है सामने यह दाल गोश्ट के चलिए मैं आपको इसको पास से दिखाता हूँ तो गाइज दाल गोश्ट बनाने के लिए सबसे इंपोर्टन जो चीज़ है वह है दाल फिर उसके बार यह लोकी और उसके बार गोश्ट तो यह तीन चीज़े बहुत इंपोर्टन है और उसके साथ में जाएंगे यह खड़े मसाले कुछ तमाटर प्याज और यह धनिया पुदीना और मिर्ची और कुछ पीसे हुए गरम मसाले और हां अधरक लसुन का पेस्ट दालना नहीं भूलना तो यह सारी इंग्रेडियंस लगेंगे और इन सब को बनाने के लिए आपको लगेंगे एक बड़ा कुकर और चोटा कुकर तो चलिए शुरू करते हैं अभी ह देल जैसे ही डल गया इसमें उसके बाद आपको डालना है थोड़ असा प्यास अब इसमें हम डालते हैं हमारा गोश्ट बोर्न ले से तकरीबन सावरा किलोर है अच्छे से जाते हैं पिर इसमें आप फिर एड़ कीजेगा अधर क्लसम का पेस्ट जितना आपको सही लगे आपके साथ से डाल दीजिएगा तो बाइस याद रखिए और हम जोश को बॉइल कर रहे है तो देखिए द्रख लसन के बाद से खोड़ा सजाएगा और बहुत थोड़ा सा गरम मसाला नहीं डालिए वरना गरम मसाला आपको इंदन भाड हो आप डालना नमक को मैं कभी भी फूरा नमक कम ही डालता हूं कि हमेशा जब मेरी कुक्की में होजी तो नमक जादा दो दो तो मैंने एक नया टेक्निक है कि मैं नमक कभी कम इंदन जालता हूं पानी नहीं डालते हैं जितना इसमें अभी बॉइल हो जाएगा तो इसका भी लिट लग चुका है इसको हाइफ लेंपे दो सीटी आने तक हम इसको हाइफ लेंगे और उसके बाद दो फ्लेम पे तीन से चार सीटी आन लेगे जब तो गोश्ट में रहता है जब एक तरफ गोश्ट गल रहा होगा तो उसी तरफ एक साइड में हम चलिए इस गया को भी थोड़ी गला लेते हैं इसको थोड़ा वर लेते पका लेते फृवब पानी में दाल गया और थोड़ी थी प्यास और उसमें डालते हैं अल्दी कि मैं पर्सनली दाल हाना मेरेको पसंद तो में इसमें लाल वीर्ष नहीं डालता आप लोगों चाहिए तो आप दाल सक्ते हो तो चलिए इसको भी करते हैं दाल को भी और फिर उसके बाद आगे का प्रोस्ट शुरूर करते हैं तो यह देखिए दोस्तों दाल और गोश दोनों उपर रहा है दाल जोए 2-3 से सित्यों में गल जाएगी और इसलिए भी गल जाएगी बड़ी देखिए पानी नहीं डाला थ लेकिन गोश ने अपना पानी चोड़ दिया है तो इसलिए पानी डाल हो जाएगा तो यह देखिए गोश ने अपना तेल और पानी साब छोड़ दिया है अच्छे से गल्व चुपा है अभी तो इसको साइड में करते हैं और इसी बरतल में होलो अगे का प्रोसेश तो राग अच्छे से इडल चुकिए गाइस इसको पर बोट देंगे ऐसा तो यह और हो जागी चलिए जितने हमको कंसिस्टेंसी चाहिए तो चलिए आगे का प्रोसेस करते है तो यह गाइस मैंने गोश साइड में कर लिया है तो जितना है और उसी कुकर में मैंने थोड़ा सा व् org井 डाल दिया है थोडा सपर दो में टब करेंगे और शर्ड़ी अधो एस होड़ाइ तो हिस्जी में हम डालने में तोड़ा सामातर और हमादे जो कद्गी है लोकी लोकी में है जिसमें अगर यह डालोगे तो वह वाला चीज नहीं आएगा में को जादा लोकी पसंदे तो मैं जादा डालना हूँ आपको चोक नहीं जाना तो इसमें हम बाकी के भी चीज डाल देंगे जैसे की धनिया तुदी ना हमारी प्री मिर्च कर देंगे अब जो इसमें हमारा गोर्ष भी ढाल देंगे तो यह देखें गोर्ष और बाकी सब इंग्रिदेंट जा चुक है थोड़ा सा कद्दू को पकने देते उसके बाद हम डाल डालेंगे जाए जाएं यह जो तरह से तुका है इसमें हम घालेंगे आपने बाकी के पॉरे गरब मसा देंगे कि इसको निक्स करके लिए अचलिए अब डाल भी तक यह साथ में सब कुख हो जाए अब बाद बड़िया इसको मिक्स करके बन करके लगे तो यह देखे गाइस डाल गोष्ट के जो सारी इंग्रेडियन्स से जाग चुके है बस अभी हमको वेट करना है इस कद्दू का पकनेगा जैसे यह पक जाएगा हमारे दाल रेडी होगी तो गाइस हमारी जो डाल गोष् है और यहां पर इस स्टेज में हम लोग फड़ा और गर्म मसाला ऊपर सड़ाने लिए प्लस पूरा सब और इसको भी मिक्स कर देंगे है यह देखे है हमारी जो कद्दू है जो लोंकी है वो पक चुकी है गोष्ट सब दाल और सब अच्छे से मिक्स हो चुका है और देखे कितनी बड़िया कंसिस्टेंसी है इसको जो अब राइस के साथ खाएंगे तो मजाएगा इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते हो थड़ा गाडा करके तो गाइस यह रहा देखिए दाल गोष्ट और वाइट राइस की हमारी प्लेट रेडी है अभी तो आप लोग जरूर क झाल